सफर कैसे हूँ, आप सफर होना चाते हैं तो चलू पड़े एक लाजा ने अपनी सेनकों को सरक के मीच में एक बड़ी चटान रखने के लिए कहा चटान को भी सरक में रखवा कर लाजा ने अपनी सेनकों से चुपकर उस चटान पर नजर रखने के लिए कहा कि देखना उस चट्टान को राज्टे से कौन हटाता है लोग उस जवे पर आते रहे और जाते रहे लेकिन किसी ने भी उस चट्टान को राज्टे से हटाने की कोशिश नहीं की उस चट्टान के पास से लोगों के घुज़रने वालों ने लाजा की कुछ करीबी रोग और सेहर के बड़े प्यापारी भी शौमिलते और उन मैंसें कुछ लोग तो लाजा को ही कुश़ नी लगते क्क्या राजा ऊस चट्टान को भी रास्ते से नहीं हटवा सकता लेकिन किसी ने भी उस चट्टान को रास्ते से हटाने का प्रियास नहीं किया ऐसा काफी दिमों तक चलता रहा एक दिन एक हिसान अपनी सब्चियों के साथ उधर से घुजर रहा उसने चट्टान को रास्ते में पड़े देखा और सोचा कि सब को इस चट्टान के वज़े से कितनी तकलिफ हो रही हो उसने अपनी मजबूत लाटी से वो चट्टान को एक तरफ नकेलनी की कोशिश शुरू कर दी काफी कोशिश के बाद वो ए उसे सरक से हटानी में काम्याब हो गया चट्टान रास्ते से हटाने के बाद किश्वान उपनी सब्चियों को ठाकर जाने ही वाला था कि अचानक उसकी नज़र एक पोटली पर गई जो ठीक उसी जगे पड़ी थी जहां से उसने वह चट्टान हटाई थे उसने इस पोटली को खोल कर देखा तो उसमें सौने के कई सिक्खे थे और उन सिक्खों के साथ ताजा का एक शंति भी था जिसमें लिखा था कि ये सौने के सिक्खे उसके लिए हैं जो इस चट्टान को रास्ते से हटाएगा दोस्तों बिल्कुल ठीकी सी तरह हम सबके लाइफ में कई परिशानिया आती है कुछ लोग उन परिशानियों से बसको निकल जाते हैं और कुछ प्रास्ता बदर लेती हैं और चंद लोग ठाम लेते हैं उन परिशानियों का हर निकाल लेने की और ऐसे ही लोग मुश्किलों में जंभावनाओं और जंभावनाओं में चिपे अफशर खोज लेती है मजबूत इरादे और नेक दिन की साथ किये गए कोस्तों के बढ़ाम हमेशा ही अच्छे आते हैं इसलिए जीवन में परिशानियों से गवराओ मत बनकि उन परिशानियों को हल करने की कोशिश करते हुए जीवन की शफर में आगे पढ़ते हुए इस तरह की कहानियां आगर और शुनी हैं तो प्रीज मेरे चैनल को लाइक एड़ सब्सक्राइब करें सियर करें और अपना प्यार बनाए रखें